बॉलिवुड के कई सारे हैंडसम और डैशिंग अभिनेताओं ने अपनी असल जिंदगी में कई सारी अभिनेत्रियों के साथ रिष्टा रखा मगर कभी भी उन अभिनेताओं के अफेर के बारे में उनकी पत्नियों को पता नहीं चला इसलिए वो सबी अभिनेता आसानी से अपनी पत्नियों को धोका देते रहे लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि वही बॉलिवुड में ऐसे भी कई अभिनेता रही हैं जो अपनी पत्नियों को धोका देते हुए सरे आम पकड़े गए हैं जिनने उनकी पत्नियों ने इस तरह रंगे हाथ पकड़ा था कि वो अपनी बीवियों के आगे सर उठाने के काबिल भी नहीं बचे तो इसलिए आज किस वीडियो में हम आपको उन्ही अभी नेताओं से रूबरू करवाएंगे और उनके साथ इनका अफ़ेर लगभख नौ सालों तक चला भी था पर जब नर्गिस की शादी हो गई और सभी को इनके रिलेशनशिप के बारे में पता चल गया तो खुद राज कपूर नहीं अपने कदम पीछे हटा लिये थे बॉलिवुड के ट्रैजेडी केंग यानि के अबिनेता दिलीव कुमार वैसे तो अपनी पती साहरा बानों से बहुत प्यार करते थे पर एक बार इनका दिल पाकिस्तान में रहने वाले एक आम सी लड़की आसमा जिनकी कोई फोटो नहीं है उस पर फिसल गया था बगर जब इनके अफियर का पता इनके पतनी को चला तो ये सीधा लाइन पर आगए और आसमा के साथ अपने रिलेशनशिप को खत्म कर दिया बालिवुड के डिसको डांसर मेथुन चकरवर्थी भी अपनी पतनी गौर्जेस वाइफ योगिता बाली के होते वे भी सबसे सुन्दर अभीनेत्री श्री देवी के प्यार में पढ़ गये थे यहां तक की खबरें तो यह भी दी कि नोंने उनसे चोरी छुपे शादी कर ली थी पर जब इनकी अफेर के बारे में योगिता को पता चला तो इनोंने सुसाइट करने की धंकी दी जिससे डर कर मिथुन ने भी खुद ही श्री देवी से दूरिया बना ली थी कॉमेडियन आक्टर गोविंदा की बात करें तो यह भी अपनी पत्नी सुनीता हुजा के होने के बावजूद अभी नेतरी रानी मुखरजी के प्यार में पड़ गये थे और उनके साथ इनका अफेर चलने लगा मगर जब इनके अफेर का पता इनकी पत्नी को चला तो इनो उनके साथ एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर के लिए तैयार हो गये थे मगर जब इस बात का पता इनकी वाइफ काजूल को चला तो अज़ा ने खुदी अब्बू के साथ अपने सारे रिष्टे नाते तोड लिए तो दोस्तों कि आप इन अभी नेताओं के बारे में जानते थ